हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आप हमारे पास पांच गिलास देख रहे हैं और इन पांचों गिलासों में अलग-अलग प्रकार का पानी है। इस गिलास में ac से निकला हुआ पानी है, इसमें आरओ का पानी है, इसमें वर्षा का पानी है, इसमें साधारण pump जैसे हैंड pump या समरसीबल का पानी है और इसमें कंगेन मशीन का पानी है। और इन सभी को टेस्ट करके देखेंगे कि battery के लिए इनमें सबसे उपयुक्त पानी कौन सा है। इससे पहले एक वीडियो में हमने ac के पानी को टेस्ट करके भी देखा था जो battery के लिए उपयुक्त था। उस वीडियो में व्यूअर के बहुत कमेंट आए कि वर्षा जल को भी टेस्ट करके दिखाएं कि क्या वर्षा जल भी battery के लिए उपयुक्त है या नहीं, और battery में डालने के लिए अतिरिक्त हमको क्या मिलाना पड़ेगा, सभी कुछ जानने के लिए नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त अरविंद और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel microwave Nagal. Video शुरू करते हैं, लेकिन एक वही प्यारी सी रिक्वेस्ट कि यदि चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन जरूर दबा लेना। सबसे पहले हम इन पांचों प्रकार के पानी का tds चेक करेंगे और फिर इनका ph चेक करेंगे। डिस्प्ले में हम देख रहे हैं कि ac के पानी का tds 22 है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि battery में डालने वाला पानी का tds 50 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। 50 tds से जितना भी कम रहेगा उतना ही battery के लिए उपयुक्त रहेगा। तो tds के हिसाब से ac का पानी battery के लिए उपयुक्त है। आरओ का पानी देखते हैं, आरओ के पानी का tds 100 हो रहा है। आरओ के पानी का tds फिक्स नहीं होता, इसको यूजर अपने हिसाब से मेंटेन रख सकता है। वर्षा के जल का tds भी चेक करते हैं। वर्षा के जल का tds 30 आया है, यानी वर्षा का पानी भी tds के हिसाब से battery के लिए उपयुक्त है। pump के पानी का tds हम देख रहे हैं कि 400 सवा चार सौ के आसपास हो रहा है, जो कि battery के लिए बिल्कुल भी उपयुक्त नहीं है। battery में नहीं डालना चाहिए इतने tds का पानी। कंगेन वाटर को भी देख लेते हैं, हालांकि इसका battery से कोई मतलब नहीं है। कंगेन मशीन जो कि जापानी मशीन होती है, इससे निकला हुआ पानी पीने के लिए बहुत अच्छा रहता है। यह हमारे पास था, हमने वैसे ही इसको रख लिया है। और इस पानी का tds लगभग 170 है। और अब इनका pH भी चेक करते हैं। ac के पानी का pH लेवल 7.7 हो रहा है। pH से मतलब होता है किसी भी लिक्विड की अम्लीय और अक्षारीय अक्षमता देखना। किसी भी लिक्विड को यह देखना कि वो कितना एसिडिक है और कितना अल्कलाइन है। pH नंबर चार्ट में यदि आप देख रहे होंगे तो 7 pH का पानी नॉर्मल होता है। 7 pH से नीचे एसिडिक मात्रा बढ़ती जाएगी और यदि pH 7 से अधिक जाएगा, 8, 9, 10 यानी 14 तक जाएगा, पानी उतना ही एल्कालाइन हो जाता है। तो हमें बैटरी के लिए एल्कालाइन वाटर नहीं चाहिए, बैटरी में एसिडिक वाटर डालना होता है, बहुत ज़्यादा एसिडिक नहीं, ऐसा वाटर जिसका pH 6 और 7 के बीच रहे। तो जैसे ac का पानी tds के हिसाब से बैटरी के लिए उपयुक्त है, परंतु हर बार यदि ac का डायरेक्ट पानी बैटरी में डालते रहेंगे तो बैटरी की अम्लीय क्षमता कम हो जाती है। आरओ के पानी का pH देखते हैं। आरओ के पानी का pH 7.3 है, वर्षा के पानी का pH 7.5 है, pump के पानी का pH 7.5 है और कंगेन वाटर का भी देख लेते हैं। कंगेन वाटर का pH 8.5 है। इस मशीन से पानी के pH को कम या ज़्यादा किया जा सकता है। जैसा कि हमने देखा कि इन पांचों प्रकार के पानी का pH 7 या उससे ज़्यादा है, यानी यह पानी pH के हिसाब से नॉर्मल है, पीने के लिए उपयुक्त है। लेड एसिड बैटरी के लिए ac का पानी और वर्षा का पानी दोनों ही उपयुक्त हैं, अच्छे हैं। लेकिन यदि इनको हल्का एसिडिक बना लिया जाए, यानी इनका pH लगभग 6 कर लिया जाए तो और भी अच्छा रहता है। इनके pH को कम कैसे किया जाए, इसके लिए यह मैंने कुछ एसिड लिया है और हम यह देखेंगे कि इस एसिड की कितनी मात्रा इनमें मिलाएं कि इनका pH 6 हो जाए। जैसे इस एसिड का हम pH देखें तो हम देख रहे हैं कि यहाँ पर इस एसिड का pH 0 है, यानी 7 से बहुत नीचे। इसकी ग्रेविटी भी चेक करते हैं कि इसकी ग्रेविटी कितनी है। ग्रेविटी मीटर में यदि आप देख रहे होंगे तो इस एसिड की ग्रेविटी 1200 के आसपास है और देखेंगे कि इस एसिड की कितनी मात्रा इस पानी में मिलाई जाए जिससे इस पानी का pH 6 हो जाए। एसिड की एक एक बूंद इन दोनों गिलास में हम डालने की कोशिश करेंगे। इसमें ज़्यादा डली, इसमें लगभग एक बूंद डली है, परंतु इसमें ज़्यादा डल गया। मिक्स करके देखते हैं कि pH कितना आता है। और इस पानी में एक बूंद इस 1200 ग्रेविटी एसिड मिलाने से इसका pH लेवल 6.2 के आसपास हो चुका है। 5 pH तक का पानी भी बैटरी में डाला जा सकता है। और इसमें जैसे हम देख रहे हैं कि 1-2 के आसपास इसका pH चला गया है, यानी इसमें एसिड ज़्यादा डल चुका है, तो इतना अधिक एसिड भी हमको नहीं डालना होता। 1 लीटर पानी में एक ढक्कन या आधा ढक्कन एसिड का, जिसकी ग्रेविटी 1100 से 1200 के बीच होनी चाहिए। मुझे आशा है कि बैटरी के पानी के लिए जो आपके डाउट थे वह दूर हो चुके होंगे। यदि फिर भी कोई प्रश्न मन में है तो कमेंट में जरूर लिखना, और वीडियो यदि अच्छा लगा हो तो लाइक करके शेयर जरूर कर देना। चैनल को यदि अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन जरूर दबा लेना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।